हेलो एवरीवन, आज की जो वीडियो है वो बेसिकली मिड एंट्री की है। मिड एंट्री मैंने ऑलरेडी समझा रखा है क्या, आप पर्टिकुलर वीडियो चेकआउट कर लो। वहाँ पर कमेंट आ रहे थे और मुझे पर्सनल Instagram पर भी काफ़ी कमेंट मैसेज आए हैं कि भैया जैसे हम ऑलरेडी रजिस्टर हैं, मतलब हमने C S S P G का जो है वो रजिस्ट्रेशन कर रखा है, जो ढाई सौ रुपये हमने पे करे थे, लेकिन अभी हमारा एडमिशन नहीं हुआ है अभी तक। जैसे आप लोगों को पता है दो कट ऑफ आई है, पहली और दूसरी, दो राउंड हो चुके हैं, ठीक है। तो क्या हमें दोबारा से रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा? ध्यान से सुनो आप लोग, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कर रखा था, ढाई सौ रुपये दे रखे थे, फ़ी पे कर रखी थी, आपका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिटेड है, फाइनली सबमिटेड है, तो आप लोगों को यहाँ पे मिड एंट्री का फॉर्म नहीं फिल करना है। मिड एंट्री का फॉर्म जो है बेसिकली एक हज़ार रुपये रहता है, ठीक है। अब ये किन के लिए होता है? मिड एंट्री एक उनके लिए है जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं करा, इन मतलब जैसे ढाई सौ रुपये किसी ने नहीं पे करे उस टाइम हो सकता है, या फिर ये हो सकता है कि उन्होंने फॉर्म ही नहीं फिल करा था, तो आप लोग मिड एंट्री करोगे। लेकिन इन केस अगर आप लोगों ने बेसिकली रजिस्ट्रेशन कर रखा था, फर्स्ट राउंड में एडमिशन नहीं हुआ, सेकंड राउंड में एडमिशन नहीं हुआ, तो आप लोग यहाँ पे मिड एंट्री का फॉर्म नहीं फिल करोगे। मैं कई बार कह चुका हूँ। अब यहाँ पे बेसिकली थर्ड राउंड की एक और क्वेरी है जो मैं आपकी यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ। मिड एंट्री जो है बेसिकली नौ सितंबर से पहले आप लोग कर सकते हो, मतलब जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है बेसिकली उनके लिए है। अब भैया क्या हम लोग कंसिडर होंगे थर्ड राउंड में, जिनका बेसिकली फर्स्ट राउंड में और सेकेंड राउंड में एडमिशन नहीं हुआ, क्या हम थर्ड राउंड में माने जाएंगे? और जिनका फर्स्ट राउंड में या सेकंड राउंड में एडमिशन हो गया किसी भी कॉलेज के अंदर, क्या वो भी थर्ड राउंड के अंदर पार्टिसिपेट करेंगे? जी हाँ बिल्कुल। अभी क्या भैया इसके लिए दोबारा से अप्लाई करना, ऐसा कुछ नहीं है, आपको कुछ नहीं करना। आपको जो बेचारे जिनका एडमिशन हो गया है तो बेसिकली उन्हें अपग्रेड करना है। अपग्रेड कर लो भाई, अगर ऑप्शन आ रहा है, आ रहा होगा ऑप्शन, कर लो अपग्रेड, तभी आप लोग यहाँ पे थर्ड राउंड में कंसिडर हो किए जाओगे, ठीक है। अब जिनका यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड राउंड में एडमिशन अभी तक नहीं हुआ है बेसिकली, लेकिन रजिस्ट्रेशन कर रखा है, अब वो बेसिकली यहाँ पे उन्हें कुछ नहीं करना, वो थर्ड राउंड के लिए भी यहाँ पे एलिजिबल हैं, थर्ड राउंड के लिए पार्टिसिपेट कर सकते हैं और यहाँ पे सीट आपको अलॉट करी जाएगी अगर सीट वैकेंट है उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंदर और क्या नाम है आपके नंबर अच्छे हैं। और एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ पे जो क्या नाम है फर्स्ट सेकंड राउंड मैंने बता दिया, थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट है। अब जो मिड एंट्री वाले जो बच्चे आ रहे हैं ना, मिड एंट्री वाले जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं करा था, एक हज़ार रुपये पे कर रहे हैं, तो ये गारंटी नहीं है कि आपका एडमिशन हो जाएगा। आप यहाँ पे डायरेक्टली थर्ड राउंड के अंदर पार्टिसिपेट करोगे, डिपेंड करता है सीट कितनी है, डिपेंड करता है आपके नंबर कितने हैं। अब कुछ बच्चे ये भी हो सकते हैं जो बेचारे ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं, यानी जो फर्स्ट और सेकंड राउंड में जिनका एडमिशन हो रखा, मतलब हुआ है या नहीं हुआ, बेसिकली मैं मान लेता हूँ अभी एडमिशन ही नहीं हुआ उनका फर्स्ट और सेकंड राउंड में, लेकिन ऑलरेडी रजिस्टर है। तो यहाँ पे भैया क्या यहाँ पे मिड एंट्री जो आ रही है, इसके बाद कंपटीशन हाई होगा या लो रहेगा? देखो कंपटीशन मिड एंट्री के बाद इतना ज़्यादा हाई नहीं रहता, क्योंकि मिड एंट्री में इतने ज़्यादा रजिस्ट्रेशन भी नहीं होते हैं और ज़रूरी नहीं है कि नंबर मिड एंट्री में जो फिल कर रहे हैं उनके नंबर बहुत अच्छे खासे हों, ठीक है। ये डिपेंड करता है यहाँ पे नंबर ऑफ़ सीट पर। मैक्सिमम सीट्स यहाँ पे फुल हो जाती हैं, लेकिन अभी तक ड्यू ने कुछ यहाँ पे नहीं बताया कि कितनी सीट्स हैं, क्या चीज़ें हैं। ड्यू ने कुछ भी क्लियरिफिकेशन यहाँ पे पीजी के लिए तो बिल्कुल नहीं दिया, यूजी के लिए भी फिर भी वैकेंट सीट बताता रहता है, बहुत सी चीज़ें अपडेट देती रहती हैं जो ड्यू एडमिशन डीन है बेसिकली वो बहुत अपडेट देती हैं, लेकिन पीजी के मामले में यहाँ पे कोई भी यहाँ पे अपडेट नहीं आती है यूनिवर्सिटी की तरफ से। तो ये कहीं ना कहीं मिड एंट्री जो है आपको कि कंपटीशन हाई रहेगा तो इतना हाई नहीं रहता, जो मैंने जो मेरा अपना एक्सपीरियंस है, ठीक है, चाहे वो यूजी को लेकर हो या चाहे पीजी को लेकर हो, बहुत ज़्यादा कंपटीशन हाई नहीं होता है, ठीक है, उतना ही रहेगा वो कंपटीशन, क्योंकि मिड एंट्री ज़्यादातर बच्चे फिल करेंगे ही नहीं, क्योंकि बहुत बच्चे ऑलरेडी रजिस्टर हैं। मिड एंट्री में आप देखते हैं कि कितना डेटा आता है, अगर यूनिवर्सिटी रिलीज़ करे कि मिड एंट्री में कितने फॉर्म फिल हुए हैं, तो ये मत डरो कि भैया कंपटीशन बहुत हाई हार्ड होगा या लो रहेगा। हाँ देखो, आपको अंदाज़ा तो लग ही गया होगा कि कितनी कट ऑफ गई है, मुझे तो थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा है क्योंकि काफ़ी बच्चों के कितने स्कोर पे एडमिशन हुआ मुझे पता लग चुका है। जो मैक्सिमम मैंने आ, कुछ कुछ कोर्सेज़ के देखे, एम कॉम है, B A honours political science है, हिस्ट्री ऑनर्स है या फिर एम कॉम है, इन सब्जेक्ट्स के अंदर मुझे थोड़ा बहुत आइडिया लग गया है कि कितना गया है कट ऑफ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बहुत सी चीज़ें हैं, अब ये कैटेगरी पे डिपेंड करता है, कैटेगरी ए है, कैटेगरी बी है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कट ऑफ पर डिपेंड करता है, ठीक है। ए कैटेगरी के लिए हाई जाती है थोड़ी कट ऑफ, बी के लिए इतनी नहीं जाती है। अब यहाँ पे डिपेंड करता है कि उस कोर्स में कैटेगरी बी है भी या नहीं है। अब आप लोगों को ये दिक्कत आ रही होगी कैटेगरी ए कैटेगरी बी क्या है, ऑलरेडी समझा रखा है, प्ले लिस्ट में जाकर चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो कॉम्पिटिशन से डरो मत और वेट करो 11 सितंबर का, डेफिनेटली आप लोग का थर्ड राउंड जैसे ही आएगा मैं आप लोग को अपडेट कर दूंगा। इंस्टा पे आप लोग आ सकते हो, इंस्टा पे आप लोग स्टोरी चेकआउट कर लिया करो, ठीक है। और अदरवाइज़ आप लोग टेलीग्राम पर भी यहाँ ज्वाइन कर सकते हो, टेलीग्राम पर भी मैं टाइम टू टाइम अपडेट देता रहता हूँ। और यहाँ पे मैं सॉरी यहाँ पे आप लोगों को नहीं बता पाया था कि मिड एंट्री में क्या चीज़ें हैं, ठीक है। मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी थी लेकिन कमेंट बहुत आया तो मैंने वीडियो बना दी, ठीक है। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी रहती है मिड एंट्री को लेकर तो कमेंट कर सकते हो और इंस्टा पे मैसेज भी कर सकते हो, मैं आपका डेफिनेटली रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। और बाकी इंस्टा आईडी का जो लिंक है वो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है।